नमस्कार, जय हिंद भारत के वीर जवानों, आप लोगों का स्वागत है अपने YouTube channel Indian army studio पर। जैसे कि आपको पता है रोज आठ बजे से हम लोग के चैनल पे लाइव क्लास होता है, तो आज भी आ चुके हैं हम लोग के लाइव क्लास पर। आज के लाइव क्लास पर हम लोग लेके आ चुके हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन, जो कि दोस्तों आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को मिस मत करना। और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। तो आज का आपका टारगेट रहेगा तीस प्रश्न में से सत्ताईस का सही आंसर देना पड़ेगा, यानी कि दोस्तों तीस प्रश्न में से आपको सत्ताईस का सही आंसर देना पड़ेगा। अगर आप लोग तीस में से सत्ताईस का सही आंसर दे देते हो तो आप लोग मान के चलो भाई आपको आर्मी बनने से कोई नहीं रोक सकता, ये मेरा वादा रहा। दोस्तों बहुत ही ढूंढ ढूंढ कर हम लोग आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते हैं, इसलिए दोस्तों आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। और अगर आपका कोई भाई बहन या फैमिली मेंबर दोस्तों इस एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो प्लीज उनसे ये वीडियो भी शेयर कर देना। तो चलिए और आपका समय नष्ट ना करते बढ़ते क्वेश्चन की ओर। तो देखो हमारे first question, question number one पे पूछा है which side of the game has fifteen members. निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा गेम है जिसमें दोस्तों प्रत्येक पक्ष में पंद्रह सदस्य होता है? तो आपको जल्दी से बताएं दोस्तों वो गेम कौन सा है। तो देखो वो गेम हो जाता है ऑप्शन डी रग्बी फुटबॉल। और अगर आपको पूछा जाए दोस्तों जो पोलो है इसमें दोस्तों कितना खिलाड़ी लगता है, तो इसमें लग जाता है चार, और दोस्तों फुटबॉल में तो पंद्रह लगता है। और अगर आपको पूछा जाए कबड्डी में दोस्तों कितना लगता है, तो कबड्डी में दोस्तों सात सदस्य लग जाता है। और देखो ऑप्शन बी पर है खो खो, खो खो में दोस्तों कितना मेंबर लगता है, तो दोस्तों इस पर नाइन्थ मेंबर लग जाता है। और हॉकी पर दोस्तों लग जाता है इलेवन मेंबर। और देखो दोस्तों जो बेसबॉल है, बेसबॉल में दोस्तों लग जाता है पांच मेंबर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार दोस्तों, आपको तो क्रिकेट का मालूम है, क्रिकेट में दोस्तों एक टीम में ग्यारह मेंबर भी लग जाता है। तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर टू। तो देखो क्वेश्चन नंबर टू में पूछा है who was the founder of Lodi dynasty. जो लोधी डायनेस्टी है दोस्तों इस वंश का संस्थापक कौन है? तो देखो इस वंश का दोस्तों जो संस्थापक है वो दोस्तों बाहोल लोधी। और अगर आपको पूछा जाए जो आर्य समाज है इसका संस्थापक कौन है, तो देखो आर्य समाज का जो संस्थापक है वो है दोस्तों दयाराम सावनी। और जो ब्रह्म समाज है इसका संस्थापक कौन है, तो दोस्तों जो ब्रह्म समाज है इसका संस्थापक हो जाता है राजा राममोहन राय। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा है on which river is the Jawahar Sagar dam located. Jawahar Sagar बांध किस नदी पर स्थित है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जो जवाहर सागर बांध है दोस्तों इस किस नदी पर स्थित है? तो देखो ये चांबल दोस्तों जो नदी है इस पर स्थित है। और अगर आपको पूछा जाए जो जवाहर टनल है, जवाहर टनल कहाँ पर स्थित है, तो देखो जो जवाहर टनल है दोस्तों ये जम्मू एंड कश्मीर पर स्थित है। यानी कि दोस्तों जो तीन नंबर क्वेश्चन है इसके आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। वायुयान की गति किसमें मापा जाता है? तो आपको बताना पड़ेगा जो वायुयान का गति है दोस्तों किसमें मापा जाता है। तो देखो ये मापा जाता है ऑप्शन है अल्टीमीटर पर।
तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा है जो सोने का शुद्धता है दोस्तों ये किसमें नापी जाती है, यानी कि what is the purity of gold measured in. तो आपको बताना पड़ेगा सोने का दोस्तों शुद्धता किसमें मापा जाता है। तो देखो ये मापा जाता है ऑप्शन बी कैरेट में। तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा है जो प्रोटीन का कारखाना है दोस्तों, प्रोटीन का कारखाना को क्या कहते हैं? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। What is a protein factory called. तो आपको जल्दी से बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो ribosome is a protein factory called, यानी कि दोस्तों प्रोटीन जो कारखाना है दोस्तों इसको कहते हैं दोस्तों ऑप्शन सी राइबोसोम। तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछा है what is the centre of intelligence and cleverness in humans. मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है। तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। मनुष्य में दोस्तों जो बुद्धि एवं दोस्तों चतुराई का केंद्र कौन सा है, आप लोग जल्दी से लाइव चैट बताइए। तो देखो वो केंद्र हो जाता है ऑप्शन डी सेरेब्रम, यानी कि सात नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एट। तो देखो क्वेश्चन नंबर एट में पूछा है हु इन्वेंट डायनामाइट। जो डायनामाइट है दोस्तों इसका आविष्कार किसने किया? तो आपको बताना पड़ेगा हु इन्वेंट डायनामाइट। तो देखो अल्फ्रेड नोबेल इन्वेंट डायनामाइट, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो देखो क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा है दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? तो आपको बताना पड़ेगा दही में दोस्तों किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है। तो देखो दही में दोस्तों जो लैक्टिक एसिड है दोस्तों इसका अम्ल पाया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर टेन। तो देखो क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा है विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपको बताना पड़ेगा जो विटामिन डी है दोस्तों इसका कमी से कौन सा रोग होता है। तो देखो इसका कमी से जो रोग होता है वो हो जाता है ऑप्शन बी रिकेट्स, यानी कि दोस्तों विटामिन डी का कमी से जो रोग होता है वो हो जाता है option B rickets. And question number eleven. तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा है जो बायोगैस है दोस्तों बायोगैस की मुख्य विशेषता क्या है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका विशेषता दोस्तों क्या है। तो देखो जो बायोगैस है दोस्तों इसका जो मुख्य विशेषता है दोस्तों ऑप्शन ए मीथेन, यानी कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option A methane. Next question, question number twelve. तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा है what is the highest award of bravery given in India. Bharat में दिए जाने वाला वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार क्या है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। भारत में दिया जाने वाला वीरता पुरस्कार का सर्वोच्च जो पुरस्कार वो क्या है? तो देखो इसका आंसर होता है परमवीर चक्र, यानी कि ऑप्शन ए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा है जो विद्यावन उद्यान कहाँ पर स्थित है, where is the Vidyavan garden located. तो आपको बताना पड़ेगा दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है। तो देखो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, यानी कि दोस्तों थर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन ए।
तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा है जो रावलपिंडी है दोस्तों, दोस्तों रावलपिंडी एक्सप्रेस किसे कहते हैं? Who is called Rawalpindi Express? तो देखो यह कहा जाता है ऑप्शन डी शोएब अख्तर को, यानी कि Shoaib Akhtar is called Rawalpindi Express. तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बहुत ही इजी है, इसमें पूछा है what is the capital of West Bengal? Paschim Bengal का राजधानी क्या है? तो आपको बताना पड़ेगा जो पश्चिम बंगाल है दोस्तों इसका राजधानी क्या है? रांची, कोहिमा, दिसपुर या कोलकाता। तो जल्दी से आप लोग लाइव बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो जो वेस्ट बंगाल का कैपिटल है वो हो जाता है ऑप्शन डी कोलकाता, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option D. Next question, question number sixteen. तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर पूछा गया है battle of Madras cause fight in which year? Madras की लड़ाई दोस्तों किस वर्ष को लड़ी गई थी? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा ये दोस्तों जो लड़ाई हुई थी ये किस वर्ष को हुई थी? पंद्रह सौ छप्पन में, सोलह सौ बारह में, सत्रह सौ छियालीस में या दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में। तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी 1746, यानी कि दोस्तों battle of Madras cause fight in which year? तो दोस्तों वो ईयर हो जाता है ऑप्शन सी 1746। तो चलिए दोस्तों बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर पूछा गया है where is the Indian Institute of Science located? Bharat में दोस्तों जो विज्ञान संस्थान है दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी बेंगलुरु, यानी कि दोस्तों Bangalore is the Indian Institute of Science located. Important question है दोस्तों, याद रखना। तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 पर पूछा गया है where is the headquarter of International Cricket Council located? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी दुबई, यानी कि दोस्तों Dubai is the headquarter of the International Cricket Council located. Next question दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19। तो दोस्तों देखो हमारे क्वेश्चन नंबर 19 पर पूछा गया है where is the capital of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का राजधानी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का राजधानी कहाँ पर स्थित है आपको लाइव चैट में बताना पड़ेगा। शिमला, मंडी, देहरादून या दोस्तों हमीरपुर। जल्दी से आप लोग लाइव चैट में कमेंट करके बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों हिमाचल जो प्रदेश का दोस्तों राजधानी है वो जाता है ऑप्शन है शिमला, यानी कि दोस्तों Shimla is the capital of Himachal Pradesh. तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर पूछा गया है Who is the highest non soldier gallantry award? सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार कौन है? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग बताइए। हाँ दोस्तों आप लोगों ने सही बोला, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी अशोक चक्र। यानी कि दोस्तों Ashoka Chakra is the highest non soldier gallantry award. दोस्तों देखो हमारे next question, question number 21 पर पूछा गया है मार्क्सवाद का दोस्तों मुख्य समर्थक किसे माना जाता था? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी कार्ल मार्क्स। यानी कि दोस्तों 21 नंबर क्वेश्चन के आंसर हो जाता है option D Karl Marx. Next question, question number 22। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर 22 बहुत ही शानदार सा सवाल पूछा है। इसमें पूछा है दोस्तों प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए इसका आंसर क्या होगा। The famous Kamakhya Devi temple is located in which state? Madhya Pradesh, Karnataka, Himachal Pradesh, Assam. तो जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी आसाम। दोस्तों ये स्थित है आसाम के दोस्तों गुवाहाटी में। क्वेश्चन नंबर 23 पर पूछे गए which of the following is an iron ore, निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा लोहे का दोस्तों एक अयस्क है? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। हाँ दोस्तों आप लोगों ने सही बोला, 23 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option A. Next question, question number 24। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा गया है what is the chemical name of common salt, सादा नमक का दोस्तों रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा जो सादा नमक है दोस्तों उसका रासायनिक नाम क्या है। जल्दी से आप लोग लाइव चैनल बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया दोस्तों वो सही है, इसका आंसर है ऑप्शन ए सोडियम क्लोराइड। यानी कि दोस्तों sodium chloride is the chemical name of common salt. तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो next question, question number 25 पर पूछा गया है the only state in India that produce saffron is, केसर का उत्पादन करने वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है? दोस्तों देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी भी है, इसका आंसर आपको मालूम होगा कि दोस्तों केसर का दोस्तों उत्पादन भारत के किस एकमात्र राज्य में किया जाता है? यूपी, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, अनु-, अरुणाचल प्रदेश। तो दोस्तों हाँ आप लोगों ने सही बोला, इसका आंसर हो जाता है option B Jammu and Kashmir. यानी कि दोस्तों the only state in India that produce saffron is Jammu and Kashmir. केसर उत्पादन करने वाला दोस्तों भारत में एकमात्र राज्य होता है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। दोस्तों इंपॉर्टेंट है और इजी भी है, आप लोग इस क्वेश्चन को याद रखना, यह क्वेश्चन आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Next question, question number 26। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर 26 में क्या पूछा गया है? तो दोस्तों इस पर पूछा गया है what gas bubbles come out of a soda water bottle. तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा दोस्तों सोडा वाटर बोतल है दोस्तों उससे दोस्तों जो बुलबुले निकलते हैं दोस्तों उसमें कौन सा गैस रहता है? जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए। Oxygen, hydrogen, nitrogen, carbon dioxide. जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही बोला, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। यानी कि दोस्तों 26 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option D carbon dioxide. Next question, question number 27 दोस्तों। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर 27 पर पूछा गया है where was India first train run from Mumbai. तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा पहली बार दोस्तों रेलगाड़ी जो मुंबई से कहां तक चली थी। जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए दोस्तों, पहली बार दोस्तों जो ट्रेन चलाई गई थी वो मुंबई से दोस्तों कहां तक चलाई गई थी। देखो दोस्तों ऑप्शन ए पर है पुणे, बी पर है सूरत, सी पर है थाने और दोस्तों ऑप्शन डी पर है हैदराबाद। तो दोस्तों पहली बार रेलवे दोस्तों जो ट्रेन चलाई गई थी मुंबई से चली थी दोस्तों ऑप्शन सी थाने तक। यानी कि दोस्तों Thane was India first train run from Mumbai. Next question दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर 28 पर पूछा गया है which of the following is the secure of solar energy. जल्दी से आप लोग लाइव चैट में बताइए दोस्तों 28 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी न्यूक्लियर फिजन। यानी कि दोस्तों 28 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 पर पूछा गया है which is the oldest oil refinery in India. Bharat के सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी की दोस्तों कौन सी है। तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसके आंसर हो जाता है ऑप्शन ए डिगबॉय। यानी कि दोस्तों 29 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन ए डिगबॉय। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 पर क्या पूछा गया है। तो दोस्तों 30 पर पूछा गया है in which state is Indian naval academy located. भारतीय नौसेना एकेडमी किस राज्य में स्थित है। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग लाइव चैट में कमेंट करके बताइए दोस्तों जो भारतीय नौसेना एकेडमी है दोस्तों वो किस राज्य में स्थित है। केरला, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो हो जाता है ऑप्शन ए केरला। यानी कि दोस्तों in Kerala state is the Indian naval academy located. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करना और दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना आपका स्कोर कितना हुआ। तब तक के बाय, जय हिंद, जय भारत।